लखीमपुर खीरी ईशान नगर थाना क्षेत्र में खेत में मिले युवक की लाश का पुलिस ने पर्दाफाश कर लिया है। पुलिस की माने तो हत्यारे आरोपी से कड़ी पूछताछ के बाद हत्या की वजह प्रेम प्रसंग बताई जा रही है।
आपको यह भी बता दें कि पुलिस हिरासत में खड़ा यह युवक की पहचान अयोध्या प्रसाद अवस्थी के नाम से हुई है। अयोध्या प्रसाद के संबंध वर्षों से एक महिला से थे। वही मृतक हरनाम का उस महिला के घर आना जाना था और उस महिला के संबंध हरनाम से हो गए, जिसको लेकर हत्यारे आरोपी अयोध्या प्रसाद को यह बर्दाश्त न था। फिर क्या था, अयोध्या प्रसाद ने हरिनाम की मौत की स्क्रिप्ट ही लिख डाली। सुबह शौच को गए हरिनाम को लाठी से पीट पीट कर मौत के घाट उतार दिया और मौके से फरार हो गया। वहीं पुलिस अधीक्षक ने टीम बनाकर हत्यारे आरोपी की तलाश शुरू कर दी और हत्या में इस्तेमाल की गई लाठी के साथ हत्यारे आरोपी अयोध्या प्रसाद को धर दबोचा। खीरी ईसाई नगर की स्मार्ट पुलिस भले ही हत्या का खुलासा कर पुलिस की कार्यशैली पर चार चांद लगा रही हो, लेकिन हत्या के आरोपी को प्राइवेट लग्जरी कार में जेल ले जाती हुई देखी जा सकती है, जिस कार का स्टीयरिंग भी प्राइवेट ड्राइवर के हाथों में देखा जा सकता है। जब मीडिया के कैमरे ने लग्जरी कार में बैठे अपराधी को अपने कैमरे में कैद करने का प्रयास किया तो दरोगा जी ने गाड़ी के शीशे ही चढ़ा लिए। यहाँ पर बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि खीरी के ईसाई नगर थाने की पुलिस के पास सरकारी गाड़ी का अभाव है या इस कृत्य के पीछे कोई और कारण है। ये सवाल पुलिस की कार्यशैली पर बड़ा सवाल खड़ा करता है।
दिनांक 9 नवंबर को थाना ईसानगर पे एक सूचना प्राप्त हुई कि दुर्गापुर पडरी के रहने वाले एक युवक हरिनाम, जो कि शाम को अपने शौच के लिए गए थे और बाद में घायल अवस्था में खेत में मिले और उनकी वहीं पर मृत्यु हो गई। इस सूचना पर थाना ईसानगर में सुसंगत धाराओं में अज्ञात अभियुक्त के विरुद्ध मुकदमा दर्ज किया गया और विवेचना के क्रम में यह बात प्रकाश में आई कि उसी गांव के रहने वाले अयोध्या प्रसाद, जिनका उसी गांव की एक महिला के साथ घनिष्ठता थी और जो मृतक हैं हरिराम, पिछले कुछ समय से महिला के साथ उसकी दोस्ती शुरू हुई थी और उनके घर भी आने जाने लगा था। इस पर अभियुक्त अयोध्या प्रसाद द्वारा ऐतराज़ किया गया और उसको ऐसा करने से मना भी किया गया, किंतु हरिराम के द्वारा उसकी बात को अनसुना करने की वजह से वो क्षुब्ध होकर उन्होंने हरिनाम के सिर पर डंडे से वार किया, जिसमें हरिनाम की घायल होने के बाद मृत्यु हो गई। अयोध्या प्रसाद को पुलिस द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया है। उनके द्वारा अपने जुर्म का इकबाल भी किया गया है और विवेचना में उनके विरुद्ध पर्याप्त साक्ष्य पाते हुए उनको न्यायिक हिरासत में आज भेजा जा रहा है।
लखीमपुर खीरी से फारूक हुसैन की रिपोर्ट।